Hello friend, welcome to my YouTube channel. दोस्तों, मेरा नाम MOHD YUSUF। आज मैं आपको वीडियो के माध्यम से एक बहुत ही बढ़िया और बहुत ही अच्छी जानकारी आप लोगों को बताना चाहता हूँ। वो जानकारी दोस्तों है कि नेटवर्क मार्केटिंग में सफलता कैसे मिलती है। तो आज मैं आपको नेटवर्क मार्केटिंग में सफल होने के तीन कारण बताना चाहता हूँ, लेकिन दोस्तों वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। दोस्तों, नेटवर्क मार्केटिंग करने का सबसे पहला कारण यह है कि जब हम नेटवर्क बिजनेस को शुरू करते हैं तो हम उस समय करते क्या हैं कि हम उस बिजनेस को अच्छी तरह से सीखते नहीं। सीखना तो दूर की बात, हम अपने आप पूरी जिम्मेदारी नहीं लेते। जब हम सीखेंगे नहीं तो लोगों को बिजनेस के बारे में सेटिस्फाई कैसे करेंगे। इसलिए नेटवर्क बिजनेस को शुरू करने से पहले सबसे पहले सिस्टम को सीखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब हम पूरी तरह से बिजनेस के बारे में जब हम सीख जाते हैं फिर हमें फील्ड में किसी प्रकार की कोई परेशानी नहीं होती है, क्योंकि फिर हम सामने वाले व्यक्ति के हर सवाल का जवाब दे सकते हैं। फिर वो हमारी हर जानकारी से सेटिस्फाई हो जाता है और हमारे सिस्टम को समझकर वो हमारे साथ बिजनेस करने के लिए राज़ी हो जाता है। वो राज़ी इसलिए हो जाता है, वो हमारी हर बात को अच्छी तरह से जान जाता है। दोस्तों, नेटवर्क बिजनेस करने का दूसरा कारण ये होता है कि जब आप नेटवर्क बिजनेस में आ ही जाते हैं तो फिर आप लोगों से मिलना शुरू करते हैं और लोगों को बिजनेस के बारे में जानकारी दें और आपने जिस नेटवर्क कंपनी को चुना है और जो कंपनी आपको अच्छी लगे तो आप उस कंपनी की प्रोफाइल के बारे में अच्छी तरह से जानकारी दें और कंपनी का प्लान क्या है उस प्लान के बारे में अच्छी तरह से बताएं और उसका बैकग्राउंड कैसा है कि कहीं कंपनी फ्रॉड तो नहीं। ये सारी बातें आपको समझनी है और लोगों को समझानी है। जब लोग आपकी बातों को सुनेंगे और उनको कंपनी का मार्केटिंग प्लान अच्छा लगेगा फिर लोग आपसे ना कर ही नहीं सकते, क्योंकि लोग आज के समय में सिर्फ कंपनी के बैकग्राउंड को अच्छी तरह से देखते हैं। जब कंपनी का बैकग्राउंड और मार्केटिंग प्लान अच्छा होता है तो लोगों को ज़्यादा समझना नहीं पड़ता, फिर वो लोग आपके साथ बिजनेस करने के लिए एग्री हो ही जाते हैं और लोग आपके साथ साथ काम करना शुरू कर देते हैं। इसी प्रकार आपका नेटवर्क बनना शुरू हो जाता है। दोस्तों, नेटवर्क मार्केटिंग बिजनेस एक अकेले व्यक्ति का बिजनेस नहीं होता, ये लोगों का बिजनेस होता है। इसमें जितने ज़्यादा लोग होते हैं बिजनेस उतना ही जल्दी डेवलप होता है और आप सक्सेस होते चले जाते हैं और फिर आपकी कामयाबी को या आपकी तरक्की को कोई नहीं रोक सकता। दोस्तों, नेटवर्क बिजनेस करने का तीसरा कारण ये होता है कि जब आप नेटवर्क बिजनेस करते हैं तो आप अपने अपलाइन से पूरी सहायता ले सकते हैं और अपने अपलाइन के साथ जाकर जो आपके लोग हैं आप उनसे संपर्क करा सकते हैं। आपके जितने भी दोस्त और रिश्तेदार जो भी आपके मिलने वाले हों।
और जो मार्केटिंग बिजनेस में रुचि लेना चाहते हों या बिजनेस को करना चाहते हैं तो आप सब लोगों को एक जगह इकट्ठा करके होम मीटिंग के द्वारा जानकारी उन लोगों को दे सकते हैं। यहाँ तक आप अपने अपलाइन से भी सहायता ले सकते हैं। जो लोग आपके संपर्क में हैं, आप उन लोगों को मीटिंग में बैठा सकते हैं। अब तो नेटवर्क मीटिंग जगह जगह लोग कराते हैं, आपको उन लोगों को मीटिंग में ले जाना ज़रूरी है। मीटिंग में लोगों को ले जाना इसलिए ज़रूरी होता है, वहाँ आपके सीनियर होते हैं, वो आपको अच्छी अच्छी जानकारी देते हैं। वो जानकारी आपके बहुत ही काम आती है। आपको सीख मिलती है बिजनेस को कैसे किया जाए। उस सीख से लोगों का उत्साह बढ़ता है, फिर वो अच्छी तरह से बिजनेस करने के बारे में जान जाते हैं। जब उन्हें सिस्टम अच्छा लगेगा तो वो ना कर ही नहीं सकते। मैं आपको एक बात और बता दूं, सक्सेस होने के लिए आपको अपने अपलाइन से बहुत ही कुछ सीखना पड़ता है। आपका अपलाइन आपसे जो कहता है वो आप अगर करते हैं, उसके नियम के अनुसार आप चलते हैं तो आप जल्दी कामयाब हो सकते हैं। क्योंकि अपलाइन जो होता है वो अपनी पूरी डाउनलाइन का खास ध्यान रखता है। क्योंकि आपकी डाउनलाइन जितनी बड़ी होगी, आपका बिजनेस भी उतना ही बड़ा होगा। फिर आपको एक मोटी इनकम आना शुरू हो जाती है और आप एक सफल नेटवर्कर बन जाते हैं। मेरे दोस्त, नेटवर्क करने के यही कारण होते हैं। आप जितनी जल्दी सीख जाते हैं उतनी ही जल्दी आप सक्सेस हो जाते हैं। यही नेटवर्क करने का हमारा मेन कारण होता है। इसलिए दोस्तों, अगर ज़िंदगी में कामयाब होना है तो आप नेटवर्क बिजनेस को चुन लीजिए, क्योंकि नेटवर्क बिजनेस एक ऐसा बिजनेस है, यहाँ लोगों के हर सपने साकार होते हैं और ये बिजनेस लोगों की ज़िंदगी बदल देता है और आपको कामयाबी की बुलंदियों तक पहुँचा देता है। तो दोस्तों, वीडियो के माध्यम से जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट्स ज़रूर करें और हमारी वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन वाला बटन ज़रूर दबाएं, जिससे मैं आप लोगों के लिए हर रोज़ एक नई जानकारी वीडियो के माध्यम से लेकर आता हूं, जिससे वो जानकारी सबसे पहले आप तक पहुंच सके। थैंक यू दोस्तों।